जय हिंद मित्रों, आप सभी का आपके चंद्रा क्लासेस में स्वागत है, जिसमें हम लोग जितनी भी आपकी शिक्षण प्रतियोगी परीक्षाएँ होती हैं उन परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए आपके आपके लिए बाल विकास मनोविज्ञान जो है यहाँ पे एक सीरीज स्टार्ट करी गई है, जिसमें हम लोग जो है जो सुपर टेट है, आपका CTET है, UPTET है, जितने भी STET है, जितने भी आपके बाल मनोविज्ञान संबंधित जिसमें भी आते हैं, उन सभी एग्जामों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है, जो कि आगामी आने वाली परीक्षा जो आपकी गवर्नमेंट मतलब कोर्ट ने भी कह दिया है कि जो विद्यार्थी हैं उनहत्तर हजार में जो भी वैकेंसी बाकी है सत्ताईस हजार की, उसकी वैकेंसी को जल्द से जल्द पूरी करी जाए। तो संभावनाएँ ये जताई जा रही हैं कि आयोग में नए अध्यक्ष के आ जाने के बाद अब यहाँ पर काम को और तेजी से करना प्रारंभ हो गया है और बहुत ही जल्द जो है इसका आवेदन भी आपके सामने दिखाई देगा। तो जो लोग जो है अभी से अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो वो चंद्रा क्लासेस के साथ जुड़े, जो कि प्रयागराज में आनंद भवन के सामने है। यहाँ पर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों भी कक्षाएँ आपके लिए उपलब्ध है। आप लोग आइए और क्लास को ज्वाइन करिए। और मैं मनोज आपको यदि शिक्षा शास्त्र विषय से एनटीए यूजीसी नेट की तैयारी करनी है, जीआईसी, जीडीसी या असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करनी है, तो शिक्षा शास्त्र विषय के लिए मुझसे जुड़ने के लिए आप चंद्रा क्लासेस में संपर्क करें, ठीक है। तो वहां यहाँ पर भी जो है आपको पूरा मिलेगा। तो हम लोग जो डिस्कस करेंगे बाल मनोविज्ञान या बाल विकास जो मनोविज्ञान है उससे संबंधित हम लोग यहाँ पर परीक्षाओं में जो भी प्रश्न आए हैं उसको यहाँ पर लेकर आने का प्रयास किया गया है, जो कि आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट वे है आपका। क्लियर? तो चलिए हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा आपका, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप देखिए, पहला क्वेश्चन आप ये जानिए कि उसमें आपको एग्जाम में बैठने के लिए जो है आपको क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे, ये आपके एग्जाम के आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने हैं। इसमें क्या कहता है, कहता है अठारह सौ बयासी ईस्वी में किस मनोवैज्ञानिक द्वारा, ठीक है, अठारह सौ बयासी ईस्वी में किस मनोवैज्ञानिक द्वारा लंदन में मानवीय विशेषताओं का अध्ययन करने के लिए प्रयोगशाला निर्माण किया गया था। पहला कह रहा कैटल, दूसरा गाल्टन है, तीसरा अल्फ्रेड बिने है और चौथा वुडवर्थ है आपके, ठीक है। चौथा कौन सा है? चौथा वुडवर्थ है। अब आप बताइए, आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, आप देखिए क्वेश्चन को, आप, आप देख लीजिए क्वेश्चन।
ठीक है, दिख रहा है पूरा। चलिए अब इसका आंसर जो है अपने स्क्रीन पर आप नोट कर लीजिए। बताइए कौन सा उत्तर होगा, तो आप अपनी कॉपी में जरूर नोट करिएगा इसमें कौन सा ऑप्शन आपके लिए बेहतर होगा। तो याद रखिएगा अठारह सौ बयासी ईस्वी में लंदन में जो है, अठारह सौ बयासी ईस्वी में लंदन में जो है किसने, अल्फ्रेड बिने ने, किसने, याद रखिएगा अल्फ्रेड बिने ने जो है पहली मनोवैज्ञानिक मतलब मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला का जो है क्या किया था वहां पर, किसकी मानवीय विशेषताओं का अध्ययन किया था अल्फ्रेड बिने ने, ठीक है ना। बिने का बुद्धि का सिद्धांत आता है जो कि एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं आपका। क्लियर, ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ? बताइए यस या नो। आप अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको क्लास ये कैसी लगती है, आपको फीडबैक जरूर देना है यस और नो करके। चलिए पहला आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर दो देख, दो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखिए आपका क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर दो आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है, कह रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान, कह रहा है शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन कि, ठीक है, कह रहा है शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए क्योंकि, अब यहाँ पे कह रहा है कि कोई अध्यापक है, उस अध्यापक को शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों होना चाहिए, उसके लिए यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर पूछा जा रहा है। पहला कह रहा है कि इससे शिक्षक को आत्मसंतुष्टि मिल सके, कह रहा है इससे वह दूसरों को प्रभावित कर सके, तीसरा इससे वह अपनी परीक्षाओं में प्रथम आ सके, चौथा कह रहा है इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। अब बताइए, जब कभी भी किसी भी अध्यापक को जो है शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों होना चाहिए, क्योंकि मनोविज्ञान क्या होता है, मनोविज्ञान जो है किसी के व्यक्तित्व को समझने में, उसके हाव भाव को समझने में, उसकी हर एक परिस्थिति को समझने में हमारा सहयोग करता है। इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान होना हर अध्यापक के लिए परम आवश्यक है, क्योंकि उस बालक की मनोदशा या क्लासरूम या कक्षा की मनोदशा को ध्यान में रखते हुए वो सभी चीजों के बारे में आपको अच्छे ढंग से बता सकता है, ठीक है। तो इसलिए इस प्रश्न का जो उत्तर होगा कि इसकी सहायता से अपने शिक्षण कार्य को अधिक प्रभावशाली बनाना होता है, ठीक है। communicate हम बच्चे से अच्छे तरीके से हो सकते हैं कि हमें ये पता रहता है, एक अध्यापक को ये पता रहता है जिसको मनोविज्ञान का ज्ञान हो कि बच्चे को किस लेवल पर ले जाकर समझाना है, बताना है, पढ़ाना है। क्लियर है पॉइंट? चले हम लोग आगे की तरफ। तो आपका विकल्प नंबर चार आपका सही है, ठीक है, विकल्प नंबर चार आपका सही है। अब प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपके सामने है, इसमें आपसे क्या कह रहा है।
इसमें आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की सर्वाधिक व्यक्तिगत निष्ठ विधि है? ठीक है, व्यक्तिगत निष्ठ विधि कौन सी आपकी? पहला कह रहा है अंतर्दर्शन है, दूसरा बहिर्दर्शन है, चौथा तीसरा अवलोकन है, चौथा प्रयोगीकरण है आपका। तो अब आप बताइए कि आपका कौन सा उत्तर ज्यादा बेहतर सही होगा, आपको कौन सा उत्तर यहाँ पर सही होगा बताइए कि शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्तिनिष्ठ की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है? व्यक्तिनिष्ठ की बात कर रहा है। तो व्यक्तिनिष्ठ में आपका कौन सा उत्तर बेहतर होगा बताइए। आप लोगों ने अपनी कॉपी में लिखा होगा उत्तर, तो याद रखिएगा जब जो इंडिविजुअल होता है, जो आपका व्यक्तिगत होता है, इंडिविजुअल होता है, वो अंतर्दर्शन के अंतर्गत ही आएगा। अवलोकन, अवलोकन जो है और लोग बहिर्दर्शन अलग होता है आपका, प्रयोगीकरण प्रयोग करेंगे तो किसी को लेकर ही करेंगे, लेकिन अंतर्दर्शन ऐसा होता है जिसमें आप ये व्यक्तिगत जो है विधि होती है। ठीक है, ठीक है, चलिए तो विकल्प नंबर एक आपका सही है, आपका क्लियर है पॉइंट। चलिए प्रश्न नंबर चार आप देखिए, प्रश्न नंबर चार आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शिक्षा मनोविज्ञान की एक सीमा है। तो अब आपको प्रश्न आप कर रहे होंगे तो ये जितने भी प्रश्न हैं वो शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित आपके प्रश्न हैं। किससे है? शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्न है। कह रहा है कि बालक विकास की विभिन्न अवस्थाओं का ज्ञान, कह रहा है कि बालक बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का ज्ञान होना चाहिए। क्या कह रहा है? शिक्षा मनोविज्ञान की सीमा कह रहा है, एक सीमा क्या है। दूसरा कह रहा है कक्षा की समस्याओं का समाधान होता है। तीसरा कह रहा है बालक केंद्रित शिक्षा होती है। और चौथा कह रहा है कि वैयक्तिक विभिन्नताओं की समस्या होती है। क्या होती है? वैयक्तिक विभिन्नताओं की समस्या से संबंधित हो सकता है। तो अब आप बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा, इसको आप बताने का प्रयास करें। ठीक है, इसको आप बताने का प्रयास करें, इसका सही उत्तर क्या होगा। कह रहा है कि इसमें कि शिक्षा मनोविज्ञान की एक सीमा है। ठीक है, बताइए इसका सही उत्तर आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होना चाहिए, या इसका सही उत्तर आप क्या बताना चाहते हैं आप। ठीक है, तो आपने उत्तर लिख लिया होगा अपनी कॉपी में, जिसमें कहते हैं वैयक्तिक, क्या वैयक्तिक विभिन्नताओं की समस्याओं के बारे में जानना ही आपकी शिक्षा मनोविज्ञान की एक सीमा के अंतर्गत आपका आता है। क्लियर है पॉइंट, बताइए। ठीक है, क्लियर है पॉइंट, ओके। चले अब आगे।
प्रश्न नंबर पाँच कह रहा है, प्रश्न नंबर पाँच कह रहा है कि प्रयोगात्मक विधि को सर्वप्रथम प्रस्तावित किया था। एक्सपेरिमेंटल मेथड कह रहा है कि प्रायोगिक विधि को क्या कह रहा है? कह रहा है कि प्रायोगिक प्रयोगात्मक विधि को सर्वप्रथम प्रस्तावित किया था किसने? वुड, ये वुड होगा, वुड ने, राइस एवं कॉर्नमैन ने, विलियम वुंट ने, कॉलिंस व ड्रेवर ने। अब आप बताइए किसने किया होगा? इसका सही उत्तर आपका क्या होना चाहिए बताइए। वुड है, राइस एवं कॉर्नमैन है, विलियम वुंट है और कॉलिंस व ड्रेवर है आपका। बताइए कौन सा इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, कौन सा आपका सही उत्तर होगा बताइए, बताइए। ठीक है, अगर हम प्रयोग की बात करें, प्रयोगात्मक की बात करें तो जो है मनोविज्ञान की जो 1879 में जर्मनी के लिपजिंग विश्वविद्यालय में विश्व की पहली प्रयोगशाला का निर्माण किया गया। जब पहली प्रयोगशाला का निर्माण उस समय किया गया तो प्रयोगात्मक विधि के सर्वप्रथम प्रस्तावित किसने किया होगा? विलियम वुंट ने किया था। किसने किया था? विलियम वुंट ने किया था। कब किया था? 1879 में जो है पहली विश्व की पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला का निर्माण किया था। कहां पर? जर्मनी के लिपजिंग विश्वविद्यालय में इन्होंने किया था आपका। क्लियर है पॉइंट? चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपके सामने <clears throat> छह नंबर है। छह नंबर देखिए आपसे क्या कह रहा, कह रहा कि मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान। अब देखिए मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान पूछा गया है या कह रहा है क्या होगा? विषय केंद्रित होगा, विषय केंद्रित शिक्षा होगी, या आपकी शिक्षक केंद्रित शिक्षा होगी, या क्रिया केंद्रित शिक्षा होगी, या बाल केंद्रित शिक्षा होगी। अब ये चार विकल्प आपके सामने हैं। अब आप बताइए कौन सा होगा। कह रहा है कि मनोविज्ञान, कह रहा है मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में। अब देखिए मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में जो बात कह रहा है वो क्या होगा आपका, बताइए। अब यहां पर आप बताइए सब्जेक्ट सेंटर्ड जो होगा वो करिकुलम हो जाएगा, teacher centred, action centred, child centred. तो हम लोग पढ़ रहे CDP, child development psychology, बाल मनोविज्ञान, ठीक है।
ठीक है, तो ये क्या होगा, बाल केंद्रित शिक्षा इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। क्या होगा, बाल शिक्षा मनोविज्ञान जो है इसका एकदम करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्लियर है पॉइंट? बताइए, यदि आपको क्लास अच्छी लगे या अच्छी लग रही हो तो आप ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। चंद्रा क्लासेस में आपके और भी जो है कोर्सेस उपलब्ध है, उसको भी यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए भाई, जिसको जिसको क्लास अच्छी लगे वो शेयर जरूर करे, शेयर करे और प्लस कमेंट करके बताए कि आपको क्लासेस कैसी लगती हैं। अब देखिए नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि मनोविज्ञान प्रारंभ में किस विषय का अंग था। अब ये प्रश्न तो बहुत ही ज्यादा साधारण है कि दर्शन शास्त्र का है, नीति शास्त्र का है, तर्क शास्त्र का है या भौतिकी का है। अब ये इस प्रश्न का उत्तर जो है बहुत इजी है, इसको आप लोग अपनी कॉपियों में लिखिएगा, जिससे आपको इसकी जो है हर एक चीजें आपको समझ में आएंगी। ठीक है, तो याद रखिएगा शिक्षा जो है, दर्शन जो है, सबसे पहले दर्शन का ही भाग जो है मनोविज्ञान है, दर्शन का ही एक भाग है। तो ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है पॉइंट? चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ आपसे क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर आठ आपसे कह रहा है कि कह रहा है पारिस्थितिकी प्रणाली सिद्धांत जो मूल रूप से उरी ब्रो, ये नाम याद रखिए, उरी ब्रो ब्रोफेर ब्रेनर, ब्रोफेर ब्रेनर द्वारा तैयार किया गया तैयार किया गया है। चार प्रकार के नेस्टेड पर्यावरण प्रणालियों को निर्दिष्ट निर्दिष्ट करता है, जिन्हें भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रभावशाली अवधारणा, मानव विकास, मानव परिस्थितिकी या बौद्धिक विकास। तो अब आप बताइए क्या होगा। ठीक है, बताइए क्या होगा इसका उत्तर। इसका उत्तर जो है, जब कभी कह रहे कि पर्यावरण से संबंधित है तो पर्यावरण में हम लोग मानव परिस्थितिकी, ये मानव पारिस्थितिकी से संबंधित ये आपका यहाँ पर उत्तर होगा। मानव विकास से नहीं होगा, प्रभावशाली अवधारणा से नहीं होगा आपका, ये मानव विकास से भी नहीं होगा, बौद्धिक विकास से भी नहीं होगा, ये आपका उत्तर आपका करेक्ट बैठेगा। ऑप्शन नंबर सी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है आपका। ठीक है, अब प्रश्न नंबर नौ देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न नंबर नौ आपसे कह रहा है।
प्रश्न नंबर नौ कह रहा है, कह रहा है कि व्यक्ति बिना किसी अंतर्निहित मानसिक प्रकरण के पैदा होते हैं। क्या कह रहा? कह रहा है व्यक्ति बिना किसी आंतरिक अंतर्निहित अंतर्निहित मानसिक प्रकरण के पैदा होते हैं और इसलिए सभी ज्ञान अनुभव या धारणा से आते हैं। इस धारणा को संदर्भित किया जा सकता है या किया जाता है के रूप में किसके? मासूम नाटो नोटा के, मतलब तबुला नोटा, जो मासूम मनन स्थिति मतलब तबुला रास, फिर कह रहा मासूम पहला जिसको तबुला प्राइमस कहते हैं, फिर आपका डी वाला कह रहा मासूम नोवस जिसको तबुला नोवस कहते हैं। अब आप बताइए इसका पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सही होगा आपका, ठीक है। तो अब देखिए क्या कह रहा, प्रश्न को पढ़ते हैं कि जिसमें कहता है कि व्यक्ति बिना किसी अंतर्निहित मानसिक प्रकरण के पैदा होते हैं, बिना किसी मानसिक अंतर्निहित के प्रकरण, तो क्या होगा? तबुला रात, तबुला रास होता है जिसको बोलते हैं मासूम मनन स्थिति होती है। तो बी वाला यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, क्लियर, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि बच्चे, कह रहा है बच्चे की वृद्धि मुख्यतः संबंधित होती है। तो बच्चे की वृद्धि मुख्यतः किससे संबंध होती है? शारीरिक विकास से, सामाजिक विकास से, भावात्मक विकास से या नैतिक विकास से। तो अब बताइए बच्चे की वृद्धि मुख्यतः संबंधित किससे होती है? शारीरिक विकास से, सामाजिक विकास से, भावात्मक विकास से या नैतिक विकास से। अब आप बताइए किसी बालक से संबंधित कोई हम बात कर रहे हो तो बालक से संबंधित आपका क्या हो सकता है? कोई बालक है तो दिन प्रतिदिन क्या होगा, उसकी लंबाई में वृद्धि होती जाएगी। क्या होगी? लंबाई में वृद्धि होगी। तो आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका क्या होगा, शारीरिक विकास से संबंधित है, पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाना है आपका, क्लियर। प्रश्न नंबर बारह देखिए आपसे क्या कह रहा, ठीक है, क्या कह रहा, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा कथन वृद्धि की विशेषता का प्रतिनिधित्व नहीं करता है। अब देखिए वृद्धि की विशेषता का प्रतिनिधित्व नहीं करता है। देखिए कह रहा कि वृद्धि और विकास दो आपको शब्द मिलेंगे, शिक्षा, जब बाल मनोविज्ञान पढ़ेंगे, वृद्धि और विकास आपको पहला ही चैप्टर देखने को मिलेगा, जिसमें वृद्धि जो होती है वो मात्रात्मक में होती है, विकास जो होती है मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों रूपों में पाई जाती है आपकी, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि यह एक मात्रात्मक पहलू है, दूसरा कह रहा है यह मापने योग्य नहीं है, तीसरा कह रहा है यह जीवन पर्यंत नहीं है, या कह रहा है कि यह केवल शारीरिक विकास को दर्शाता है आपका। अब बताइए वृद्धि, अब यहाँ पे देखिए नहीं की बात कर रहा है, कौन नहीं करता है यहाँ पर। अब देखिए कौन सा बात है ये इस प्रश्न में बताइए, ठीक है। अब आप बताइए यहाँ पर जो प्रतिनिधित्व नहीं करता है वही है। अब बताइए यह एक मात्रात्मक पहलू है, बिल्कुल सही कह रहा है। क्या यह, यह एक मापने योग्य है? नहीं भाई, यह ही पॉइंट तो इसके लिए जो है क्या कह रहा है, इसका प्रतिनिधित्व नहीं करता है। बाकी यह जीवन पर्यंत नहीं चलती है, सही कह रहा है। यह केवल शारीरिक विकास को दर्शाता है, ठीक है, ये सही कह रहा है आपका। तो यही आपका गलत वाला है जो कह रहा है कि प्रतिनिधित्व नहीं करता है, तो यही आपका बात करता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा आपका। क्लियर है पॉइंट। चले प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है। प्रश्न नंबर तेरह क्या कह रहा है, कह रहा है कि वृद्धि के बारे में क्या सही नहीं है। कह रहा अभिवृद्धि शारीरिक होती है, ठीक है। फिर दूसरा कह रहा अभिवृद्धि मात्रात्मक होती है, तीसरा कह रहा अभिवृद्धि मापनीय होती है, चौथा कह रहा अभिवृद्धि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है। तो याद रखिएगा अभिवृद्धि और विकास दो प्रक्रियाएं होती हैं जो जीवन के जन्म से लेकर, जो जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती है, उसको हम लोग विकास की प्रक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? विकास की प्रक्रिया कहते हैं। लेकिन जो जन्म से लेकर एक निश्चित अवस्था तक चलती है उसको वृद्धि कहते हैं। जैसे शारीरिक जो विकास होता है, शारीरिक जो वृद्धि होती है, जो शरीर में हमारे जो बढ़ता है उसको हम लोग अभिवृद्धि कहते हैं। लेकिन शारीरिक के बाद जो हमारा सामाजिक, भावात्मक, मानसिक, संवेगात्मक, ये जितने भी होते हैं, जितने विकास होते हैं, ये आपके डेवलपमेंट के अंतर्गत आते हैं, जो कि गुणात्मक भी होते हैं, मात्रात्मक भी माने जाते हैं आपके, ठीक है। क्लियर है पॉइंट यहाँ पर बताइए इतना, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैंने जैसे ही बताया कि ये जन्म से लेकर मृत्यु तक नहीं चलते, बल्कि एक निश्चित अवस्था तक चलते हैं, एक निश्चित आयु तक चलते हैं। 18 वर्ष की आयु तक हम लोग के शरीर के बनावट में डेवलपमेंट होता रहता है, ठीक है। पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं या लड़कों की अपेक्षा लड़कियाँ जल्दी विकसित हो जाती हैं, जल्दी डेवलप हो जाती हैं, जबकि लड़कों के डेवलपमेंट में ज़्यादा समय लगता है लड़कियों की अपेक्षा आपका। ठीक है, क्लियर है पॉइंट। तो यहाँ पर कौन सा होगा आपका सही उत्तर कि अभिवृद्धि के बारे में क्या सही नहीं है? तो मैंने आपको क्या बताया, अभिवृद्धि शारीरिक होती है, बिल्कुल सही है। अभिवृद्धि मात्रात्मक होती है, बिल्कुल सही है। अभिवृद्धि मापनी होती है, बताओ क्या अभिवृद्धि को हम माप सकते हैं? बोलो भाई, अभिवृद्धि को मापा नहीं जा सकता है। ठीक है, यही वाला विकल्प जो है ये कह रहा है कि क्या सही नहीं है, तो यही वाला आपका सही नहीं है। क्लियर? बताओ आप लोग, ये सही होगा? बिल्कुल नहीं। जब कभी हम मात्रात्मक बताते हैं तो मात्रात्मक में मापी जा सकती है, एक निश्चित आयु तक मैं बता रहा हूं, तो यहाँ पर सी वाला तो नहीं होगा, सी वाला सही आंसर नहीं है। आंसर सही क्या है? अभिवृद्धि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, ये गलत है, बल्कि अभिवृद्धि की जगह होगा क्या? विकास हो जाएगा। क्या होगा आपका? विकास हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, क्या हो जाएगा? विकास होता है, जो डेवलपमेंट होता है ये जो है जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है, जबकि अभिवृद्धि जो है एक निश्चित अवस्था तक ही ये बढ़ती है। क्लियर है पॉइंट? तो ऑप्शन नंबर कौन सा? ऑप्शन नंबर चौथा आपका करेक्ट हो जाएगा आपका। क्लियर? ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा आपका। क्लियर है पॉइंट? अब चलते हैं प्रश्न नंबर चौदह पर, फोर्टीन पर। फोर्टीन पर देखिए आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। अब देखिए सत्य नहीं है, यही आपको देखना है। कह रहा है कि सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया है। दूसरा कह रहा है कि वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया है। तीसरा कह रहा है कि विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है। चौथा कह रहा है शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है। तो अब आप ये जानिए कि ये सब चीजें जो है, शिक्षा एक मात्रात्मक प्रक्रिया है। हाँ हेलो हेलो, हाँ अभी क्लास ले रहे, बस पंद्रह मिनट लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या होता है आपका, सबसे पहले क्या है, सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, बिल्कुल सही बात है ये आपका। ठीक है, कह रहा है वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया, हाँ जैविक प्रक्रिया है। विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है। आपसे ये प्रश्न पूछ रहा है कि विकास क्या है, मात्रात्मक प्रक्रिया के बारे में पूछ रहा है। तो विकास को मैंने बताया है, विकास जो होता है, विकास जो होता है ये मात्रात्मक, मात्रात्मक एवं विकासात्मक, ठीक है, मात्रक और विकासात्मक दोनों प्रकार की प्रक्रियाएं होती हैं, इसलिए ये वाला आपका उत्तर इस प्रश्न के जो है सम्मुख सही माना जाएगा आपका। क्लियर है पॉइंट? ठीक है, अब चलते हैं प्रश्न नंबर 15 की तरफ, जिसमें कहते हैं कि मानव विकास के क्षेत्रों में, को क्षेत्रों नहीं, मानव विकास के क्षेत्रों में, मानव विकास के, मानव विकास के क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है जो शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। तीसरा कह रहा है कि संवेगात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक और सामाजिक मनोवैज्ञानिक। फिर आपसे कह रहा है कि मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। फिर कह रहा है शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक और सामाजिक। तो अब आप देखिए आपका कौन सा उत्तर आपके लिए बेहतर जो है सबसे बेहतर माना जाएगा। ठीक है, बहुत से लोग बताएंगे कि सर इसका विकल्प नंबर जो है दो आपका सही हो। क्यों? क्योंकि आध्यात्मिकता जोड़ा है, बल्कि आध्यात्मिक नहीं बल्कि इसमें शारीरिक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सामाजिक। संवेगात्मक में ही आध्यात्मिक आपका जुड़ कर आता है, इसलिए विकल्प नंबर एक जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। विकल्प नंबर कौन सा है? विकल्प नंबर एक आपका करेक्ट हो जाएगा आपका। क्लियर है पॉइंट? प्रश्न नंबर 16 अब हम लोग देखेंगे। 16 आपका क्या कहता है, ठीक है। अब देखिए मानव जाति में विकास होता है, अभी मैं बता के गया हूं ना ये पॉइंट कि मानव जाति में क्या होता है। मानव जाति में जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। विकास क्या है? विकास जो है जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया होती है। तो इसका उत्तर आप एक बार में आप बता दोगे कि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया होती है। ठीक है, अब प्रश्न नंबर 17 देखेंगे, 17 नंबर प्रश्न पर हम चलेंगे। 17 नंबर प्रश्न आपका देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से, पेन ले लिया जाए, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान करता है। पहला कह रहा संवेगात्मक। अब देखिए यहाँ पर पॉइंट को पकड़ेंगे, कह रहा है विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान करता है। जब विकास के व्यापक आयामों की सही पहचान की बात करते हैं तो इसमें कौन सा होगा? पहला कह रहा है संवेगात्मक, बौद्धिक, आध्यात्मिक एवं स्व की बात करता है।
स्व की बात करेगा। दूसरा कह रहा है कि शारीरिक व्यक्तित्व और आध्यात्मिक एवं संवेगात्मक है आपका। तीसरा कह रहा है सामाजिक, शारीरिक व्यक्तित्व और स्व की बात कह रहा है। फिर आपसे कह रहा है कि शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक दो बार हो गया ना, संवेगात्मक एक ही बार होगा ना। यहाँ पर आध्यात्मिक है, आध्यात्मिक जो हटा दोगे, स्व इसको हटा दोगे, स्व इसको हटा दोगे, जब ये हट जाएगा तो डी वाला आपका आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा आपका। ठीक है, क्या हो जाएगा, डी वाला आंसर आपका यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है आपका। क्लियर है पॉइंट। चले अब हम लोग नेक्स्ट, अब प्रश्न नंबर 18 पर हम लोग देखेंगे। 18 पर आपसे क्या कहता है, चलिए ठीक है, इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। अब देखिए नहीं है, आजकल ज्यादा पूछा जा रहा कि नहीं है, कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कह रहा है कि विकास और वृद्धि एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। भाई ये तो बिल्कुल सही नहीं है। कौन सही नहीं है, बिल्कुल सही पकड़ लिया। विकास एक सतत प्रक्रिया, बिल्कुल सही है। वृद्धि विकास का ही एक भाग होता है, बिल्कुल सही है। विकास कार्य क्षमता, कार्य कुशलता और व्यवहार में आने वाले गुणात्मक परिवर्तनों का एक प्रकटन रूप है, प्रकट करता है यहाँ पर। तो ये तीनों सही है, केवल यही वाला जो है उत्तर जो है सही नहीं है, मतलब पहला वाला आंसर आप क्या करेंगे, करेक्ट मानेंगे आप। ठीक है, आप क्या करोगे, आप पहले वाले आंसर को करेक्ट मानेंगे। क्लियर है पॉइंट बताइए। ठीक है, क्लियर है पॉइंट। अब क्वेश्चन नंबर आप देखिए, क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर है। 19 के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। क्या कहते हैं, कह रहा है आप प्रश्न को हम लोग पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से पढ़ते हैं हम लोग प्रश्न को। कह रहा है कि विकास का एक विकास का एक अधिनियम है कि विकास प्रतिमान के विभिन्न काल में खुशी भिन्न भिन्न होती है। इस अधिग इस अधिनियम के अनुसार क्या होगा? क्या कह रहा कह रहा है विकास का अधिनियम। क्या कह रहा है? विकास का एक अधिनियम है कि विकास प्रतिमान के विकास प्रतिमान के विभिन्न काल में खुशियाँ या खुशी भिन्न भिन्न होती है। तो इस अधिनियम के अनुसार क्या होगा? पहला कह रहा है कि जीवन का प्रथम वर्ष सबसे अधिक खुशी का काल होता है। दूसरा कह रहा है कि वय संधि काल एवं जीवन का प्रथम वर्ष भी जीवन का सबसे अधिक खुशी का काल होता है।
फिर कह रहा है कि वह संधि काल जीवन का सबसे अधिक दुखी काल होता है। फिर कह रहा है कि जीवन का प्रथम वर्ष सबसे अधिक खुशी एवं वय संधि काल सबसे अधिक दुखी काल का होता है आपका। क्लियर है? तो अब आप बताइए यहाँ पर सबसे बेहतरीन उत्तर आपके लिए कौन सा है? तो यकीन मानिए वह संधि काल जो होती है ये दुख और पीड़ा की अवस्था होती है, जबकि प्रथम वर्ष जो है खुशी का काल आपका होता है। यहाँ अनेक प्रकार की खुशियां, अनेक प्रकार के प्लेजर्स मिलते हैं। जब वह संधि में जब आते हैं जिसमें किशोरावस्था आना शुरू होता है, उसमें आपकी ये बात होती है आपकी। क्लियर? तो डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है। और आज जो है, आज आपका अंतिम प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। अंतिम प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। अंतिम प्रश्न में देखिए आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के संबंध में सही नहीं है। अब जो सही नहीं है वही बताना है। कह रहा है विकास प्रतिमानों की कुल निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी की जा सकती है। भाई भविष्यवाणी की जा सकती है, हाँ भाई करी जा सकती है। कह रहा है विकास का उद्देश्य वंशानुगत संभाव्य संभाव्य क्षमता का विकास करना होता है। क्या कह रहा है? कह रहा है विकास का उद्देश्य वंशानुगत संभाव्य क्षमता का विकास करना होता है। सी वाला कह रहा है कि विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभाव्य खतरे नहीं होते हैं। भाई संभाव्य खतरे नहीं होते हैं, खतरे नहीं होते हैं, ये पॉइंट जो है यही कह रहा है। इसी को पकड़ लो। कह रहा है कि प्रारंभिक विकास बाद के विकास से अधिक महत्वपूर्ण होता है। बिल्कुल सही है, प्रारंभिक विकास में जिस तरीके आप दोगे वही इंपॉर्टेंट, मतलब ये तीन पॉइंट तो सही है, केवल यही वाला एक गलत दे रहा है विकल्प जो विकास के संबंध में सही नहीं है। कह रहा है विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभाव्य खतरे नहीं होते, संभाव्य खतरे होते हैं भाई, होते हैं, नहीं होते हैं ये थोड़ी है। तो यहाँ पर विकल्प नंबर कौन सा है? विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, सी नंबर यहाँ पर आपका करेक्ट होगा। और आज हम लोगों ने चौथी क्लास करी है जिसमें हम लोगों ने शिक्षा मनोविज्ञान का जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं उनको हल करने का, उनको सीखने का, उनको समझने का प्रयास किया है, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। प्रतिदिन हम ऐसे ही टॉपिक वाइज क्वेश्चन आपके सामने लेकर आएंगे जिससे आपकी तैयारी बेहतर से भी बहुत बेहतर हो सके। इसलिए जुड़े रहिए, लगे रहिए, डटे रहिए, सफलता आपको जरूर मिलेगी। यदि आप हमारे साथ जुड़े हैं तो आपको सफलता निश्चित तौर पर मिलनी ही मिलनी है। चलिए इसी आशाओं के साथ हम लोग फिर मिलेंगे नई क्लास में नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए सभी को जय हिंद।